नमस्कार देवियो और सज्जनो आज हम गुज्राती डोकड़ा बनाएंगे रवादाल डोकड़ा बनाएंगे। गुज्राती डोकड़ा को सौफट, स्पंजी, जालिदार और दानेदार कैसे बनाएं वो मैं आपको बताऊंगा। इस रवादार ढोकले में हरे मटर और गाजर डाल कर उसे ज़्यादा हेल्दी और फाइबर से भरपूर बनाएंगे. इस वीडियो को देखने के बाद आपका ढोकला भी सॉफ्ट बनेगा, जालीदार बनेगा और दानेदार भी बनेगा. गेस को ओन करेंगे और एक कड़ाई में इस चना डाल को भून लेंगे, बिना रूके चलाते रहेंगे, इस चना डाल को भूनने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा, दो तिन मिनिट के बाद हमारी चना डाल भून चुकी है, हलका सा कलर आ गया है, इसी तरह से हम आधा कप स सूजी को भी भून लेंगे, आधा कप रवा भी भून चुका है, उसे हम ठंडा कर लेंगे, चना डाल भी ठंडी हो चुकी है, इस चना डाल को हम पानी डाल कर बिगो लेंगे, करीब तीन चार घंटों के लिए इस चना डाल को बिगो लेंगे, सूजी में भी पानी डाल कर साइड में रख देंगे करीब 15-20 मिनिट के लिए हमने करीब एक कप पानी एड़ किया है 3-4 घंटों के बाद हमारी चना दाल अच्छी तरह से भीग चुकी है चना दाल को ग्राइंडर जार में डाल कर ग्राइंड कर लेंगे हरी मिर्च के टुकडे करके एड़ करेंगे एक इंच अदरक के छोटे छोटे टुकडे करके एड़ करेंगे 5-6 लसुन की कलिया डाल कर ग्राइंड कर लेंगे अगर जरूरत पड़े तो थोड़ा सा पानी एड़ करेंगे चना दाल का दानेदार मिस्रण तैयार है अब उसमें हम रवाइड करेंगे जिसको हमने पानी डाल कर बिगो कर रखा था मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से मिला लेंगे थोड़ा सा पानी एड करेंगे और डालेंगे आधा टीस्पून हल्दी पाउडर सेंदा नमक डालेंगे स्वादा नुसार आधा टेबल स्पुन सक्कर एड़ करेंगे और अच्छी तरह से मिला लेंगे इस मिसरंड के टेक्स्चर पर जरूर ध्यान दे लेमन जूस एड़ करेंगे हमारा गुजरती ढोकडा थोड़ा सा खटा, थोड़ा सा मिठा होना चाहिए मिला लेंगे एक चोथाई कप हरे मटर को coarsely grind कर लिया है एक गाजर को भी grate कर लिया है हरे मटर और गाजर को चना दाल के बेटर में डाल कर colorful बनाएंगे, healthy बनाएंगे mix कर लेंगे, अच्छी तरह से मिला लेंगे एक चोथाई टीस्पून बेकिंग सोडा एड़ करेंगे और अच्छी तरह से मिला लेंगे बेकिंग सोडा अच्छी तरह से पिगल जाना चाहिए दोस्तो बेटर को अच्छी तरह से फेटिये ताकि हमारा ढोकला सौफ्ट बने और जालीदार बने बेटर को टेस्ट करने के बाद इस पेपर कप में डालेंगे दो टेबल स्पून मुंख़ली के तेल को गरम कर लिया है उसमें आधा टीस्पून हिंग डालेंगे गरम तेल को बेटर में डाल कर अच्छी तरह से मिला लेंगे थोड़ा सा पानी डालेंगे और उसके बाद इनो फ्रूट सोल डाल कर मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से मिला लेंगे अब इस मिस्रन को हम इस पेपर कप में डालेंगे और जो बेटर बचेगा उसको ट्रे में डाल कर भाप में पका लेंगे हमने एक पेन में पानी को गरम करने के लिए रख दिया है चलनी को रखेंगे कवर करेंगे और पकाएंगे करीब 15 मिनिट लगेंगे 15 मिनिट के बाद हमारा रवादाल ढोकला तैयार है पेपर कप होने की वज़़े से हमारा ढोकला फैल गया है सेप थोड़ा सही नहीं आया इस गुजराती रवादाल ढोकला को ठंडा कर लेंगे और ठंडा होने के बाद मंचा है सेप में काट कर तड़का लगाएंगे आप इस ढोकला को ऐसे ही मुंगफली के तेल के साथ लसुन की चटनी के साथ या फिर चाई के साथ एंजोई कर सकते हो देवियो और सज्जनो हमारा हेल्दी फाइबर से बरपूर गुजराती पोपिलर फरसान खटा बिठा गुजराती रवादाल ढोकला तैयार है ये डोकला सौफ्ट है, स्पंजी है, जालीदार है, दानेदार है। हम इस डोकले में तड़का लगाएंगे, वगार करेंगे। मुंगफली का तेल लेंगे तड़के के लिए, तेल गरम होने पर सरसो एड़ करेंगे, करीब आधा टेबल स्पून सरसो एड़ करेंगे, करीब पत्ते डालेंगे, एक टीस्पून सफे तिल, आधा टीस्पून हिंग डालने के बाद पानी एड़ करेंगे, थोड़ी सी सकर ड डोकला डालेंगे, मिक्स कर लेंगे, अच्छी तरह से मिला लेंगे। आप इस गुज्राती पोपिलर हेल्दी डोकला को जरूर ट्राइ करें और आपके अनुभव हमारे साथ सेर करें। आप स्वस्त रहे, मस्त रहे, तंदुरस्त रहे. हमारे साथ बने रहने के लिए आपका शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार.